वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बिहार में कक्षा एक से लेकर के आठवीं तक में शिक्षक बहाली को लेकर के फाइनली आज से यानी कि 18 सितंबर से आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आप सभी अभ्यर्थी चाहे तो आवेदन जो है हाथों हाथ भी जमा कर सकते हैं और इसके अलावा स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी भेज सकते हैं। खास बात यह है, आज का एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपको बता दें यहाँ पर कि बहुत सारे ज़िले यानी कि लगभग जो है बिहार के चार से पाँच ही ज़िले अभी तक जो है रोस्टर क्लियर कर पाया है। बाकी ज़िले अभी तक अपना रोस्टर नहीं क्लियर कर पाया है कि कितने शिक्षकों की जो है रिक्ति कौन सी ज़िले में है और इस पर कौन सी प्रखंड में है, कौन सी पंचायत में है। आपको बता दें फाइनली आप सभी अभ्यर्थियों को इसको लेकर के जो है दो से तीन दिन इंतजार करना होगा। कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि 20 से आप जो है सभी ज़िले में आवेदन कर पाएंगे, लेकिन अभी जो आज से यानी कि 18 सितंबर से जो आवेदन लिया जा रहा है, बिहार के मात्र तीन से चार ज़िले में ही आवेदन लिया जा रहा है आज से। बाकी ज़िले की बात करें तो बाकी ज़िले में माना जा रहा है कि आज शाम तक या फिर कल जो है आपका 19 यानी कि 19 सितंबर तक जो है जारी कर दिया जाएगा रोस्टर। इसके बाद 20 से आवेदन कर सकते हैं। और खास ही यहाँ पर आपको बता दें इसके अलावा कि जो Documents आपको सबमिट करना है वो ये करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल अपडेट है। यहाँ पर आप देख लीजिए, आपको जो है एक स्वच्छ रूपेण भरा हुआ आवेदन पत्र जो भरना होगा। इसके अलावा उसमें आपको फ़ोटो भी होना चाहिए और इसके अलावा मैट्रिक का अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र की छायाप्रति आपको लगाना होगा। मैट्रिक का मार्कशीट और मूल प्रमाण पत्र आपको देना होगा। इसके बाद इंटरमीडिएट की बात करें तो इंटरमीडिएट का भी आपको जो है अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र का जिरोक्स कॉपी देना होगा। साथ ही इसके बाद दो वर्षीय प्रशिक्षण प्राप्त का अंक और मूल प्रमाण पत्र, यानी कि सभी कागजात मैट्रिक, इंटर और इसके अलावा जो है यदि आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो ग्रेजुएशन यानी कि कक्षा छः से लेकर के आठवीं तक के शिक्षक बनने वालों के लिए है। इसमें भी आपको मार्कशीट और इसके अलावा जो है आपको यहाँ पर मूल प्रमाण पत्र का जिरोक्स कॉपी देना होगा। इसके बाद बात करें टीईटी या फिर सीटेट का जो है आपको अंक पत्र यानी कि सिर्फ और सिर्फ मार्कशीट लगाना होगा। इसके अलावा यदि आप रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो रिजर्व कैटेगरी का आपको जो है जातीय और निवास प्रमाण पत्र का छायाप्रति आपको लगाना होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं सभी प्रमाण पत्र जो है सो हस्ताक्षर युक्त फाइल बंद जमा लिया जाएगा, यानी कि सभी आवेदन जो है आपको एक फाइल में सबमिट करके उनको देना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीटेट में जो है जो योग्यता रखा गया है सीटेट समान पुरुष के लिए साठ फीसदी अंक यानी कि नब्बे अंक जो है कम से कम अभ्यर्थी को होना चाहिए, तभी आपका आवेदन स्वीकार होगा, अन्यथा आवेदन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए जो यहाँ पर दिया गया है सीटेट में एस सी एस टी पुरुष या महिला को पचपन प्रतिशत यानी कि तिरासी अंक से कम होने पर अभ्यर्थी का आवेदन जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा। महिला कोटि में तिरासी अंक से जो है अगर कम है आपका मार्क्स तो अगर आप आवेदन करते हैं तो आवेदन आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा, स्वीकार नहीं होगा। साथ ही दिव्यांग कैटेगरी में भी यहाँ पर आप देख लीजिए पचपन फीसदी यानी कि आपका जो है अगर तिरासी अंक से कम है तो आपका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आवेदन प्रति स्थान नियोजन इकाई नगर परिषद कार्यालय हिलसा, ये जो है नवादा जिला का है। आवेदन यहाँ पर देख सकते हैं अठारह नौ दो हज़ार उन्नीस से सत्रह दस दो हज़ार उन्नीस तक लिया जाएगा। खास बात यह है कि आप आवेदन हाथों हाथ जमा करने का जो समय दिया गया है, नवादा जिले की बात करें तो नवादा जिले में यहाँ पर आप देख सकते हैं हाथों हाथ ही आवेदन जमा करना होगा, जो कि दिया गया है दस बजे से लेकर के चार बजे तक। खास बात यह है कि आप जो है स्पीड पोस्ट से भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इस ज़िले की बात करें जो ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया, इस नोटिफिकेशन में दिया गया है कि हाथों हाथ आवेदन जमा करने का जो समय है वो 10 बजे से लेकर के 4 बजे तक आप कर सकते हैं। तो ये था आज का एक लेटेस्ट अपडेट। आप सभी अभ्यर्थी बाकी बाकी जिलों की जो है रोस्टर को लेकर के एक दो दिन इंतजार करें, बीस से आप सभी ज़िले में आवेदन कर सकते हैं।